दोस्तों, यदि आपकी साइट या ब्लॉग wordpress पर है और आप अपनी साइट या ब्लॉग के अंदर पेजेस बनाना चाहते हैं, पेजेस जैसे about page, terms and condition, privacy policy page, तो आप कैसे बना सकते हैं, क्या है तरीका, कौन से फंक्शन फीचर यूज करें जिसके द्वारा पेजेस बनाएं, उसे हम पेज के हेडर यानी कि मेनू बार में ऐड कर सकें या हम footer में ऐड कर सकें। तो आज के इस वीडियो में हम wordpress साइट के अंदर पेजेस बनाना बताएंगे। तो जानने के लिए, सीखने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi। सबसे पहले हम wordpress के डैशबोर्ड में लॉगिन होंगे एंड दोस्तों पेजेस बनाने के लिए आपको यहाँ पर मिलेंगे पेजेस का ऑप्शन एंड ऑल पेजेस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पेजेस बनाने की सेटिंग पूरी मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं पेजेस को मेनू बार में ऐड करना बताऊंगा, जैसे कि आपको पेजेस को हेडर में लगाना है कैसे आप लगाएंगे, अगर आपको पेजेस को footer में लगाना है वो कैसे लगाएंगे, अगर आपको साइड बार में पेजेस लगाना है वो आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। तीनों मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर पेजेस क्रिएट करना बताता हूँ, ठीक है। तो आपको पेजेस बनाने के लिए यहाँ पर ऐड न्यू पेजेस पर क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर ऐड न्यू पेजेस पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर पेज का टाइटल डालेंगे, तो हम यहाँ पर कॉपी पेस्ट करते हैं, कंटेंट नहीं लेते, ठीक है। तो हमारी एक website है, मैं उसका ले लेता हूँ कंटेंट, basiccomputerhindi dot com. नीचे आएंगे तो यहाँ पर है पेजेस अबाउट, हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसका जो कंटेंट है इसको ले लेंगे, इतना कॉपी कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम अबाउट पेज बनाएंगे तो टाइप करेंगे अबाउट, ठीक है, एंड कंटेंट किया था जो पेस्ट कर देंगे कॉपी को, ठीक है। तो ये अबाउट पेज बन गया एंड यहाँ पर कॉपी करेंगे इसको एंड यहाँ पर आपको अगर फॉन्ट चेंज करना है, जैसे कि फॉन्ट का साइज, तो यहाँ से आप कर सकते हैं, मीडियम करना है, लार्ज करना है, जैसा आपको करना है वैसा आप कर सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर पेजेस के अंदर कलर वगैरह डालना है तो टेक्स्ट कलर आप यहाँ पर डाल सकते हैं, इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर है टेक्स्ट, यहाँ पर कोई भी कलर आप डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो काफ़ी कलर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको बैकग्राउंड कलर डालना है तो वो भी डाल सकते हैं। जैसे कि मुझे टेक्नोलॉजी में बैकग्राउंड कलर चाहिए तो मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा एंड यहाँ पर कोई भी बैकग्राउंड कलर डाल सकता हूँ, ठीक है। अगर आपको बैकग्राउंड कलर डालना है कंटेंट के अंदर तो आप यहाँ से डाल सकते हैं बैकग्राउंड कलर, ये देखिए कोई भी आपको लगे वैसा आप डाल सकते हैं, ठीक है, है ना। ये देखिए जो भी आपको पसंद आए जैसा कि आपको करना है। अगर आपको कलर और चाहिए तो यहाँ से आप डाल सकते हैं, ये देखिए, है ना, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कलर, बैकग्राउंड कलर दोनों मैंने आपको बता दिया एंड यहाँ पर हम पब्लिश कर देते हैं।
पब्लिश करने के बाद देखिए page कैसा दिख रहा है, यहाँ पर हम देखते हैं व्यू page पर क्लिक करके, तो देखिए यहाँ पर ये पेजेस तैयार हो गया। ठीक है, हम यहाँ पर बैक जाते हैं। अब यहाँ पर हम रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पर अबाउट बन गया। हमें टीएनसी बनाना है तो एक और page ले लेंगे टीएनसी। तो दोस्तों जो भी आपको टर्म्स एंड कंडीशन बनानी है अपनी साइट की, वो आप यहाँ पर कंटेंट डालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर पब्लिश कर देंगे हम इसको भी। ये केवल प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है, आपको बता रहे हैं, आप इस तरह बना सकते हैं। चलिए यहाँ पर एक और ले लेते हैं हम page को, एंड यहाँ पर हम टाइप करेंगे प्राइवेसी पॉलिसी एंड यहाँ पब्लिश कर देंगे। ठीक है, एंड यहाँ पर हम रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पर तीन है, तो मैं यहाँ पर ये भी कर देता हूँ प्राइवेसी पॉलिसी को। चलिए प्राइवेसी पॉलिसी तो पहले से है, तो यहाँ पर हमने एक और बना ली है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पर तीन पेजेस मैंने बना लिए, और बनाना है तो आप और बना लीजिए। अब यहाँ पर हम रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पर about terms and condition privacy policy menu bar में ऐड हो गए। अगर ऐसा लगे कि menubar में नहीं आ रहे, header में नहीं आ रहे, तो आपको करना क्या है, सिंपल सा अपीयरेंस में आना है, मेन्यू पर आना है, एंड आने के बाद दोस्तों यहाँ पर व्यू ऑल सेलेक्ट करना है, एंड यहाँ पर home, about, privacy and terms and condition, इस सभी को सिलेक्ट कर लेना है। अगर जिसको नहीं रखना menubar में उनको हटा देना है। मैं सभी को रखना चाहता हूँ, सभी को सिलेक्ट कर लूँगा, सभी को सिलेक्ट कर लूँगा एंड ऐड टू मेनू पर क्लिक कर दूंगा। तो देखिए यहाँ पर ये ऐड हो जाएंगे, है ना। एंड यहाँ पर इनको हटा देंगे हम, यहाँ से रिमूव, रिमूव, ठीक है, रिमूव, रिमूव, है ना। होम चाहिए, about, privacy policy and terms and condition. आपको लगे मुझे प्राइवेसी पॉलिसी पहले चाहिए अबाउट के, तो आप क्या करेंगे, माउस का लेफ्ट बटन दबाकर इसे ड्रैग कर देंगे ऊपर की ओर, ठीक है। एंड यहाँ पर क्रिएट मेनू पर क्लिक कर देंगे एंड ऑटोमेटिकली प्राइमरी मेनू को सिलेक्ट कर लेंगे। एंड यहाँ रिफ्रेश करेंगे, देखिए यहाँ होम आ गया, प्राइवेसी पॉलिसी आ गया, अबाउट आ गया। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा देखिए कंटेंट दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको header में बता दिया। अगर आपको footer में ऐड करना है पेजेस तो कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। हम फिर से डैशबोर्ड में आएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा विजिट, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपने जो भी थीम यूज की है ध्यान रखना उसमें footer बार इनेबल करने की सेटिंग होना चाहिए, ठीक है। तो हमारी जनरेट प्रेस थीम है, ठीक है, उसके अंदर हम footer बार ऐड करेंगे। तो यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे and next and get start. तो यहाँ पर देखेंगे footer बार ये है, तो footer बार वन या टू या थ्री किसमें आपको पेजेस बनानी है या ऐड करनी है, तो मैं यहाँ पर विजिट वन ले लेता हूँ। प्लस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे page, यहाँ पर page लिस्ट आ जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है, ये हो गया। एंड यहाँ अपडेट कर देंगे। अपडेट करने के बाद अपनी साइट को रिफ्रेश करेंगे रिफ्रेश करने के बाद नीचे चेक करेंगे आ रहा है कि नहीं आ रहा। देखिए अभी भी नहीं आ रहा है ना। चलिए कोई बात नहीं, अब हम इसमें चेक करते दोबारा रिफ्रेश करते हैं, इनकॉग्निटो विंडो में चेक करते हैं तो देखिए इनकॉग्निटो विंडो में ये शो कर रहा है। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि कुकीज़ की वजह से शो नहीं कर पाता, तो कुकीज़ आप रिमूव करेंगे, साइट के अंदर शो करने लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पेजेस आने लगे, देखिए अबाउट का आने के लिए इस पर क्लिक करेंगे, देखिए कंटेंट आ रहा है, है ना, लेकिन इसमें नहीं आ रहा, तो कुछ समय बाद आने लगे, या फिर आप कुकीज़ रिमूव कीजिए, क्लियर कीजिए, आने लगेगा, ठीक है। ठीक, तो यहाँ पर ये इनकॉग्निटो विंडो में आ रहा है ना। अब दोस्तों आपको साइड बार में चाहिए पेजेस, तो वो आप कैसे करेंगे, यहाँ पर आपको पेजेस लाना है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए हम wordpress के डैशबोर्ड में फिर से लॉगिन होंगे एंड यहाँ पर हम विजिट में जाएंगे। विजिट में ऑलरेडी पहले से हैं, तो यहाँ पर आपको साइड बार लेना है। आप किस साइड बार में अपने पेजेस को रखना चाहते हैं, राइट में, लेफ्ट में, वो आप यहाँ पर इनेबल करेंगे। तो मैं यहाँ पर राइट में रखना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर प्लस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर टाइप करेंगे page list and page list पर क्लिक करने के बाद इसे हम ऊपर कर देंगे, हम टॉप पर रखना चाहते हैं तो ये है एरो, इस पर क्लिक करेंगे, मूव मूव करेंगे एंड यहाँ अपडेट कर देंगे एंड यहाँ रिफ्रेश करेंगे। रिफ्रेश करने के बाद ये नहीं आ रहा, चलिए इस पर क्लिक करेंगे कंटेंट पे, तो यहाँ पे ये शो हो गया, ठीक है। तो आपको सेटिंग करनी होगी कि आपको होम पेज पर अपने विजिट या कह सकते हैं पेजेस को साइड बार में रखना है या नहीं। अगर आपको पोस्ट के अंदर रखना है तो पोस्ट के अंदर रखिए, होम पेज के अंदर रखना है तो होम पेज के रखिए। तो दोस्तों अगर आपकी मेनू बार में ऐड है या आपके footer में ऐड है तो आपको यहाँ पर होम या साइड बार में रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप एक ही जगह रखें, footer में रखें या मेनू बार में रखें, ठीक रहेगा, है ना। तो मैंने आपको तीनों एरिया बता दी, footer, header या साइड बार में लेफ्ट और राइट, उसमें पेजेस ऐड कर सकते हैं। अगर आपको लेफ्ट में रखना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पर लेफ्ट विजिट लेना है, देखिए यहाँ पर मिलेगा आपको, यहाँ पर ये है लेफ्ट विजिट, है ना। एंड यहाँ पर हम प्लस पे क्लिक करेंगे, पेज एंड इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ अपडेट कर देंगे। अब यहाँ रिफ्रेश करेंगे आप तो यहाँ पर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आपको डबल साइड बार बनाने होंगे। ये देखिए ये नहीं आ रहा है ना। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, आपको थीम्स के अंदर जाना होगा, थीम्स एंड यहाँ जनरेट प्रेस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लेआउट है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा साइड बार, ठीक है। तो आप कैसा साइड बार रखना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप ब्लॉक साइड बार या सिंगल पोस्ट किस तरह रखना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पर ब्लॉक का कर देता हूँ। तो ब्लॉक में क्या करूँगा, side bar content side bar, तो आपको डबल साइड बार लगाने होंगे तब जाके लेफ्ट और राइट दोनों के आएंगे। तो इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर दोनों के आने लगेंगे। आप ये देखिए जो हमने ये ऐड किए थे, है ना, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये भी करना होंगे कंटेंट के भी। तो यहाँ पर देखिए अब आने लगेंगे जो हमने ऐड किए थे, आ, शायद इसमें नहीं, सिंगल पोस्ट ये है, साइड बार कंटेंट अब आने लगेंगे। ये देखिए, है ना, यहाँ पर मुझे लगता है ऐड नहीं हुए, मैं दोबारा फिर से कर देता हूँ एंड यहाँ अपडेट ही कर देता हूँ मैं भी, सॉरी पब्लिश। अब दोबारा से फिर से मैं करूँगा ऐड इसके अंदर पेजेस को, विजिट, यहाँ पर राइट हो गया एंड यहाँ पर लेफ्ट, यहाँ पर करेंगे पेज लिस्ट, अपडेट करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, फिर से इनकॉग्निटो विंडो में खुलना हो मुझे लगता है। ये देखिए ये पेजेस आने लगे। आपको इनकॉग्निटो विंडो में खोलना है या कुकीज आपको रिमूव करना है, तो देखिए यहाँ पर साइड बार में भी आने लगे। लेफ्ट में रखना है, राइट में रखना है, जो रखना है वैसा रख सकते हैं, है ना। हटाना कैसे है ये, तो हटाना भी मैं आपको प्रक्रिया बता देता हूँ, ठीक है। कभी भी आपको ज़रूरत पड़े कि आपको हटाना हो तो आप कैसे हटा सकते हैं। जैसे कि मुझे केवल राइट का रखना है तो आपको करना क्या है, सिंपल सा जाना है यहाँ पर अपेयरेंस में, थीम्स के अंदर, सॉरी कस्टमाइज, एंड यहाँ पर लेआउट में जाएंगे, यहाँ पर साइड बार, यहाँ पर केवल हम रखेंगे कंटेंट साइड बार को, ठीक है। ये आ गया है ना, एंड इस पर क्लिक करेंगे तो इसको भी हम रखेंगे कंटेंट साइड बार को। ये देखिए एक ही आ गया, पब्लिश कर देंगे। पब्लिश करने के बाद फिर से हम बैक जाएंगे एंड यहाँ पर विजिट में जाएंगे। अगर आपको यहाँ पर साइड बार में हटाना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर डिलीट पर क्लिक करके इसे हटा देंगे। ये देखिए यहाँ से ये हट जाएगा। अपडेट कर देते हैं एंड यहाँ रिफ्रेश करते हैं। ये देखिए साइड बार आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर पेजेस हट चुके, यहाँ से भी हट चुके। अगर आपको footer में हटाना है तो आप वहाँ से भी हटा सकते हैं। फिर से हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर footer वन में हमने ऐड किए थे, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए मैं ये भी डिलीट करना बता देता हूँ एंड अपडेट कर देंगे तो footer से भी पेजेस रिमूव हो जाएंगे। एंड यहाँ पर जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, ये देखिए ये हट गए, है ना। ये देखिए अब नहीं आ रहा बिल्कुल भी, ठीक है, ठीक है। तो इनकॉग्निटो विंडो में आप चेक कर सकते हैं, ठीक। अगर आपको यहाँ पर मेन्यू बार से हटाना है, सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से किसको हटाना चाहते हैं, यहाँ पर मुझे प्राइवेसी पॉलिसी हटाना है तो रिमूव पर क्लिक करेंगे। अबाउट को भी हटाना है, रिमूव पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को भी हटाना है, रिमूव पर क्लिक करेंगे, सेम मेन्यू पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर साइट को विजिट करेंगे। देखिए किसी पर भी शो नहीं होगा, अभी हो रहा है। इनकॉग्निटो विंडो में हम चेक करते हैं, सॉरी एंड सेव मेन्यू तो मैंने कर दिया था। एंड यहाँ पर दो बार, चलिए मैं इनकॉग्निटो विंडो में चेक करके बता देता हूँ, तो menubar से भी पेजेस हट जाएंगे। ये देखिए यहाँ से ये हट चुके हैं, ये देखिए अब दिखाई नहीं दे रहे। तो कुकीज़ को आपको क्लियर कर लेना है, कुकीज़ की वजह से ये प्रॉब्लम शो हो रही है, ठीक है। तो कैसे करेंगे, थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर क्लियर ब्राउज डाटा इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर कर देंगे चौबीस हज़ार की कर देते हैं हम क्लियर डाटा, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, है ना। तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा दोस्तों। दोस्तों आपने सीख लिया होगा कैसे हम पेजेस को क्रिएट करते हैं अपनी website blog के अंदर, साइड बार में, header में, footer में, और ज़रूरत पड़ने पर कैसे हटाते हैं या डिलीट करते हैं। तो आप इसी तरह की और wordpress से रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.